A mass of 8 kg gas expand within a flexible container. देखो कह रहा है कि आपका एक फ्लेक्सिबल कंटेनर में मास है जो कि एक्सपांड कर रहा है। देखो मास कितना है आपका 8 केजी मास है किसका, गैस का, जो कि फ्लेक्सिबल कंटेनर और एक्सपांड कर रहा है किसके, show that the PV relation is a of the form PV, PV one, PV power 1.2 equal to constant. और जो वह गैस जो होता है आपका जो क्या है आपका जो कंटेनर है उसमें कैसे एक्सपेंड, एक्सपांड कर रहा है आपका जो होता है PV 1.2 equal to constant के रिश-, जो रिलेशन से आपका एक्सपांड कर रहा है। कर रहा है initial pressure is 1000 kilo pascal and initial volume is 1 cubic metre. कर रहा है आपका initial pressure जो P one is equal to आपका 1000 किलो पास्कल है and V one equal to 1 cubic metre है, ठीक है। फाइनल प्रेशर इज आपका 5 किलो पास्कल और जो पी टू का प्रेशर मैंने फाइनल जो होता है वो 5 किलो पास्कल है, ठीक है। If the specific internal energy of the gas decrease by 40 kilo joule per KG, और जो सिस्टम है जो कंटेनर है उसकी जो स्पेसिफिक इंटरनल एनर्जी जो होता है वो उसकी कितने डिक्रीज हो रहा है, तो specific internal energy of the gas decrease by negative of 40 kilo joule per KG है, ठीक है। तो कह रहा है find the heat transfer in magnitude and direction. तो आप बताओ heat transfer की magnitude as well as its direction, okay, उसके डायरेक्शन बताओ। सबसे पहले देखो कि आपका यह क्या है, एक कंटेनर मान, ठीक है, कंटेनर है, कंटेनर है और इस कंटेनर में फ्लूइड है, ठीक है, कंटेनर में फ्लूइड है और जो फ्लूइड जो है, जो फ्लूइड नहीं गैस है, वह गैस जो एक्सपांड कर रहा है PV 1.2 equal to constant, मतलब पॉलीट्रॉपिकली एक्सपांड कर रहा है, क्योंकि PV equal to N के है तो आपका PV N equal to C this किसका है, पीवी आपका पॉलीट्रॉपिक प्रोसेस का है, ठीक है। तो देखो कि मीन्स कहने का मतलब है कि जो आपका जो आपको निकालना है क्या, heat transfer. तो देखो Q इक्वल टू क्या होता है, Q इक्वल टू आपका होता है डेल U प्लस W होता है। देखो आपको पता है पॉलीट्रॉपिकली जो होता है जो वर्क ट्रांसफर निकालने के लिए क्या फॉर्मूला होता है। सबसे पहले देखो P1 है, V1 है और आपका V2 दिया नहीं है। सबसे पहले हमको क्या करना निकालना है, हमको निकालना है सबसे पहले P2 की वैल्यू। तो इसके लिए होता है P1 V1 1.2 equal to P2 V2 1.2। Then P1 is what, तो P1 आपका 1000 है एंड V1 जो होता है, V1 कितना 1 का 1.2, P2 is 5 kilo pascal and V2 is जो होता है आपको कैलकुलेट करनी है, ठीक है। तो जो आपका 1000 और 1 का 1 पॉइंट पावर जो होता है आपका किसी का पावर होता है, अगर, अगर जीरो होगा तब जाके 1 का पावर जीरो तो 1 होगा, कोई चीज़ का पावर आपका 1 का 1 होगा। Then 5 इंटू जो होता है we to one point two जो होता है, ओके।
एन जो होता है one thousand by five equal to V two one point two जो होता है फाइव से आप कटोगे फाइव टू जा टेन एंड दो सौ दो सौ equal to V two one point two. Then आपका ये वन पॉइंट टू इधर आएगा तो two hundred one by one point two के रूप आएगा वी टू। Then two hundred जो होता है वन बाई वन टू की वैल्यू कितना होगा zero point eight three V two. Then आपका इसका जो निकालोगे तो आपका आएगा eighty one point two six cubic metre आपका वी टू की वैल्यू निकल के आएगा, ठीक है। जो वी टू की वैल्यू आपका निकल गया। Then पॉलीट्रॉपिकली जो होता है वह कितना फॉर्मूला होता है P one V one minus of P two V two by N minus one. P one is what, P one कितना आपका वन थाउजेंड है एंड we one one है, माइनस पी टू कितना फाइव है एंड वी टू कितना है, वी टू जो अभी निकाले eighty one point two six by जो होता है एन कितना है, N is one point one minus of one जो होता है आपका one thousand minus of five into जो होता है, इसको मल्टीप्लाई करोगे तो आपका आएगा फोर, फोर हंड्रेड जो होता है सिक्स पॉइंट थ्री बाई जो होता है one point two minus one means zero point two जो होता है। Then जब आप इसे सब्ट्रैक्ट करोगे five nine three by zero point two होगा जीरो पॉइंट, ठीक है। Then इसको डिवाइड करोगे तो आपका वैल्यू आएगा two nine six eight point five, ठीक है, आपका इतना आएगा, इतना आपका किलो जूल हो गया। Then आपको निकालना है आपका क्यू निकालने के लिए सबसे पहले डेल यू। तो देखो आपको स्पेसिफिक दिया हुआ है, स्पेसिफिक क्या आपको दिया है स्पेसिफिक इंटरनल एनर्जी, लेकिन आपको चेंज इंटरनल एनर्जी निकालना है, लेकिन फॉर कितना ये वन के जी के लिए, लेकिन आपको एट के जी। Then इसको यू निकालने के लिए तो आपका मतलब चेंज इन इंटरनल एनर्जी है तो यू निकालने के नेगेटिव ऑफ फोर्टी है, इसको एट से मल्टीप्लाई कर दो, आठ चौका बत्तीस मीन्स होता है तीन सौ बीस किलो जूल आपका चेंज इन इंटरनल एनर्जी निकल गया। Then change कितना negative of three twenty plus W कितना है, डब्ल्यू आपका two nine six eight point five में आया इतना। Then जब आप इसे सॉल्व करेंगे तो आपका two six four eight point five kilo joule आएगा। मीन्स ये आपका पॉजिटिव आया, मीन्स जो होता है क्या हुआ आपका मैग्नीट्यूड आया इतना आया, और वो बता रहा है कि पॉजिटिव है, मीन्स यह heat transfer to the, to the system हुआ है, टू द सिस्टम, क्योंकि जो होता है पॉजिटिव आता है कभी, अगर आप हीट ट्रांसफर पॉजिटिव आ गया then heat transfer to the system हुआ, ना कि heat transfer from the system हुआ, ठीक है। ये क्या हुआ पॉजिटिव मतलब टू द सिस्टम हुआ। ओके थैंक यू। प्लीज अगर आपको वीडियो अच्छा लगे देन लाइक एंड सब्सक्राइब करें। Okay thank you.